नमस्कार, Aaj Tak 24 News में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए रुक करते हैं ताज़ा खबर की ओर। बड़वानी जिले के ग्राम पंचायत चितावल से एक बड़ी खबर आ रही है, जहां पर बोरीपुरा फलिया मुकेश पिता मांगीलाल के खेत में नागलवाड़ी परियोजना की जो पाइपलाइन गुजर रही है स्वतः ही खेत से ऊपर हो गई है, जिससे कि किसान की बोई फसल मक्का पूर्ण रूप से क्षतिग्रस्त हो गई। किसान की मांग है कि उक्त फसल का मुआवजा मिले शीघ्र अति शीघ्र उक्त पाइपलाइन को सुधारा जाए, वहीं भविष्य में ऐसी पुनरावृत्ति ना हो, जान माल का कोई खतरा ना हो। चितावल के समाजसेवी सुनील राठौर द्वारा बड़वानी कलेक्टर साहब एवं एसडीएम साहब को उक्त जानकारी दी गई है।
भाई साहब का?
रमेश चंद चौहान।
अच्छा ये खेत आपका ही है?
जी।
तो ये आपको कब पता चला ये पाइपलाइन का?
ये मेरे को सुबह पता चला, फ़ोन के द्वारा घर वालों ने बताया है कि भाई आपके खेत में जो पाइपलाइन है वो बाहर आ गई है।
अच्छा अच्छा। जी जी। तो ये <clears throat> pipe कितना गहरा था पहले जब खुदाई हुई थी उस समय?
खुदाई हुई थी, ये दस फीट था लगभग।
अच्छा अच्छा दस फीट गहरा था मतलब।
हाँ, दस फीट गहरा था।
उस उसके बाद भी बाहर आ गई है मतलब ये।
हाँ, बाहर आ गई है।
तो आपकी मक्का की फसल बोई हुई है?
हाँ, मक्का की फसल है और पूरी तरह नुकसान हो गया है।
जी जी जी। तो आ, जी सामने दिख रहा हो तो आप क्या चाहते हैं आप?
और आप भी देख रहे हैं जो भी है। अब मैं यही चाहता हूँ कि अपने को जो मुआवजा मिले तो इससे अपने को राहत मिल सकती है, क्योंकि खेत तो अपना पूरी तरह से ये हो चुका है, पानी आ गया उसमें, बाढ़ आ गई है।
जी जी। जी। सही सही बात है। जी जी। कितने एकड़ ज़मीन है ये?
ये मेरी कम से कम तीन एकड़ है और दो तीन एकड़ बड़े भाई की भी है जो पास।
अच्छा अच्छा पाँच एकड़ ज़मीन टोटल यहाँ पे है मतलब।
हाँ, टोटल पाँच एकड़ ज़मीन।
जी जी जी। तो आपके पिताजी क्या नाम लिखते हैं?
हाँ, मांगीलाल चौहान है पिताजी का नाम।
अच्छा अच्छा। और आप रमेश है ना, रमेश मांगीलाल।
जी जी।
ठीक ठीक ठीक। तो आप क्या चाहते हैं इसको जल्द से जल्द रिपेयरिंग भी किया जाए और मुआवजा भी मिले आपको?
हाँ, रिपेयरिंग भी किया जाए और ज़मीन मेरी जो जैसी है वैसी कर दी जाए और जो अभी नुकसान हुआ है उसका नुकसान ही दी जाए, दिया जाए।
वर्तमान फसल का नुकसान दिया जाए। ठीक ठीक ठीक। आपने इस संबंध में किसी को अभी अवगत कराया एस डी एम तहसीलदार वगैरह को?
नहीं, अभी किसी को नहीं करो, अभी तो मेरे को सूचना मिली है, अभी मैं खेत में देखने आया है।
अच्छा। पटवा पटवारी को भी नहीं बताया अभी?
नहीं, पटवारी को भी अभी नहीं बताया मैंने।
ठीक ठीक ठीक। ठीक है, धन्यवाद।
ठीक।
जुलवानिया से हुसैन सैफी की रिपोर्ट। फिलहाल खबरों में इतना ही। आगे की तमाम जानकारी के लिए आप बने रहे हमारे साथ और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।